हेलो वाट्सअप गाइस टूड इन इस फ्टूड गूब विल सी रिडक्स थंक मीडिल वेर इना रियक्ट अप्लिकेशन जिसका बेस अभी से इंतजा कर रहे थे पाइनली वह वीडियो आज चुका है जहां पर मैं दिखाना चाहूंगा सिंपल मैंने रखा है जहां पर होगा यह कि we have this to do application मैं यहां पर अगर कुछ भी एड करता हूँ जैसे लाइक दा वीडियो या कुछ भी अगर मैं लिग देता हूँ लाइक से सब्सक्राइब है ना तो यह क्या होता गाई से एड हो जाता है ठीक है यह तो मैं मैंनुली टाइ सब्सक्राइब हो गया एंड हो सकता है कि आपने अपने एक API बना के रखा हो एंड लेट से कि वहां पर बहुत सारे टास्क आपको एसाइन किये गए है या कोई आपको एसाइन कर रहा है कि हां यह भी लिक्याना मार्केट से सो दा मुमेंट फैच टास्क आप कर गए एंड बुम गाइसी मैंने फिलाल अभी लिमिट रखा है जांपे हम सिफ तीन को ही फैच कर सकते तो एक दो एन दन तीन फिलाल आई नो यह कुछ और नामे एक्चुल में मैं रियल एपी इसे ही डेटा ले रहा हो बट कॉंसेप्ट आज आपको समझना जरूरी वाट इस रिड़ अधर है और क्यों रियक्ट में जब भी आप काम करते हो बेसेकली रिड़क्स में आप बहुत सुनते हो रिड़क्स थंग, रिड़क्स सागा आप कर दोसं तो सबसे पहले ले अंडिस्टेंड इस रिड़क्स थंग और लेट्स अंडेस तो पूरा प्रेक्तिकल करके बताह समझ गेगी एक लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है जहां पे आपका पूरा डाउट क्लियर हो जाएगा जब भी हम कोई भी एक्षिन क्रेट करते हैं वह आपको एक अब्जेक्ट बिसिकल एक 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 रिटन करता है बट जब भी आप रिड़क्स थंग मिडिल वेर का यूज करोगे तो वह आपको एक रिटन करता बखो आप देख सकते हैं रिटन्स और फंक्षर इंस्टा इंस्टा एक एक शेड प्रम यह बूत इंपर्टेंट पर फंक्षर्म यह बात इंपर्टेंट पर्फोर्ण वाजिक लाइक सबसे ज़्यदा काम आता है जब आपक हम action creator create करते हैं ताकि हम कोई भी action को dispatch कर सके बड़ जब आप Redux थंग की मदद से क्या return करते हो आप एक function return करें तो वहाँ पे तो कोई action को आप dispatch करी ने रहे basically कोई action को आप call नहीं कर बड़ ऐसा नहीं है Redux थंग में आप एक function को return जरूर करते हो उस function के अंदर आप logic लिखते हो कि मुझे इस API का data पाना है जो data आपको मिलता है then at the end में आप dispatch पे वो data को as a payload की value आप return करते हो तो यह एक power दे रहा है कि normal data के बदले API का data या server का data को आप पहले फैच कीजिएगा अच्छे से फिर उसका जो data आता है उसको फिर आप as a payload में add करके dispatch कर दीजिए तो यह ऐसा है ठीक है ना डोंट वर्य आपको पुरा clear आ जाएगा ओल्राइट ना यहां पर जो dispatch वाला जो एक पार्ट है कि वह हम जब react यूज कर रहे थे तब हमें use dispatch hook मिला था जब आम store की बात करते हो we have a store.dispatch बट जब आप redux ठंक यूज करते हो भाई आपको dispatch कहां से मिलेगा यह power कहां से मिलेगी अगेड गाइस जब यह जो function आप return कर रहे हो इस function के अदर हमें एक argument मिलता है जिसका नाम है dispatch और इसकी मदद से आप action को call कर सकते हो ठीक है यह आई होप आइड आपको पता चल गया adjust की अभी तक तो आप normal अपना खुद का data ही पास करेते बट आपको server का data चीए या API का data चीए पहले उसको आपको fetch करना है फिर उस data को फिर आपको display कराना है इन रिडक्स तब डारेक्ट इन नॉर्मल रिडक्स आप नहीं कर सकते नहीं कर सकते यू निट टू यूज यूज अ मिडिल हुए तो उसके लिए आपका रिडक्स थंक बना है सिम्पल ठीक है और गाइस तो आप देख से तो कि मैं अपनी व्यसकोड आईटर पर आचुका हूं एंड यह बहुत सिम्पल है ठीक है तिन स्टेप्स अगेन फर्स्ट इंस्टॉल रिडक्स थंक वह पैकेज आपको इंस्टॉर पर जाना होगा एंड यहां पर जब आप इस तरह किसे अपनी स्टो को क्रेट करो तब यहां पर आपको आपका मिडल वेर को पास करना है एंड थर्ड वान गाईस आप यहां पर वह अपना एक्शन क्रेटर क्रेट करोगे मिडल वाला ठीक है तो सबसे पहले यहां पर आईए रिडक्स थंक मिड देल्वेर NPM लिख देता हूं मैं ठीक है तो दिस इस पैकेज विच वी आल नेट इंस्टॉल आप देख सकते हो इजी NPM इंस्टॉल रिडक्स एंदन थंक ठीक है इसको कॉपी कीजिए अपने वेस्ट को डाइटर पर आईए ठीक है यहां पर एक बार देख लो ठीक है मैं अ साथ यह रिडक्स थंक का यह जो वर्जन वर्जन कुछ भी आप ले लो को यह डिजन मैटर हाला कि आम अभी आ टीक भी करने वाले तो यह स्थिरकेश से आपका इंस्टॉल हो गया चलो ठीक है वांस यह हो जाता है तब आप यहां पर आओगे तब आप वापस इदर एक सेकेंड और लाइट सी देन तो एनेबल रिडक्स थंक यूज अप्लाई मिडिल वे यह तो अप्लाई मिडिल वर कुछ इस तरीके से इसको कॉपी करूंगा टॉप पी आईए वी निद टो इंपोर्ट इस अप्लाई मिडिल वर्ट जो क्यों अलेडी है आप बहुत छरॉड बाद रिड पी और यह थो यह उसकें लें सकती हो अलें को यूज एक लें पारैंट टीके इस से देन तॉ राइड थी आपलाई मिडिल वर्ट नार रिडिक्स अप्लाई एकर आपलाई मिडिल वर्ट ग को अपलाई कघॉ अल़े मु दो आप्लाई काॉ अले विज So, सबसे पहले, we need a button over here, जो मैंने आपको दिखाया था थोई दिर पहले, तो उसके लिए मैंने एक button ली है, ठीक है, fetch task and एक on click event मैंने add की है, जिसमें handle fetch task करके इस function को मैं call कर रहा हूँ, मैं कोई argument and all कुछ भी पास नहीं कर इसलिए simple इसको रखा है, यहीं आगर आप जाओगे so, we have this const handle fetch task, मुझे यहाँ पर उस function को dispatch करना है, basically middleware को call करना है, but अभी तक मैंने middleware बनाया नहीं है, so, that's why, मैं यहाँ पर आओंगा, our third step is to create that action creator, with the help of redux thang, कैसे देखो, देखो, export तो आपको करना ही पड़ेगा, ठीक है, so, it's a fetch task, and yeah, this is it, अब देखो, यह भी delete task है, यह add task है, this is your normal action creators, जहाँ पर आप एक कोई function return नहीं कर तो आप एक प्लेन action return कर रहे हो, यह क्या है, आप एक object return कर रहे हो, but अभी हमने यहाँ पर क्या पढ़ा था, कि यह जो है return a, what, function instead of an action, action मतला pure object, यहाँ पर यह pure, देखो, over here also, we are returning an object, but यहाँ पर मैं object return नहीं करूंगा, यह हाँ पर हम एक function return करेंगे, and that is your asynchronous function, ठीक है, async function, this is it, so यह पहला difference है, and the moment आप का, you know, यह application, जब इस तरीके से देखेगा, अच्छा action creator, अच्छा action creator, अरे बापरे, यह कौंस action creator, जिसके अंदर एक async function है, वो समझ जाएगा, अच्छा यह तो redux ठंक है, यह middleware की बात हो रह हमें एक argument by default inject कर दिया जाता, with the help of redux ठंक, and that is your dispatch, क्योंकि no matter what we need to dispatch, our calls, ठीक है, so that's why, so guys, अब यह async में, obviously, आपको क्या करना है, आपको API का data get करना है, तो वो हम जो normally करते आ रहे थे, with the help of either promises, or with the help of async अवेट, तो यह async अवेट, अब समझ लो, एना, so console.log, error चिपका दो यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर आईए, अब, const आपका जो भी response होगा, आपको we need to wait, and let's go with, for the time being, अभी आपको easy हो समझने में, तो मैं fetch API यूज कर रहा हूँ, and मेरे पास simple सा इसका code है, जिसमें मैंने, देखोना, यह JSON place hold, and limit मैंने 3 रखाए, ठीक है, and task will be equal to, obviously, again we need to wait, and य आपको उसको convert करना होता है, into JSON, ताकि हम उसको read, basically, हमार application read कर सके, so, response.json, ठीक है, और ठीक है, now this is it, अब, यहाँ पर सबसे जादे इंपोर्टेंट चीज आपको ध्यान में रखना है, now guys, अब यह बहुत इंपोर्टेंट पार्ट, and that is, dispatch मैंने आपको बहुत इंपोर्ट ठीक, जिसका बस फंडा इतना है, कि traditional plane object बेजने से पहले, मुझे एक API को call करना है, उसका data मुझे पाना है, फिर जाके आगर हो success हो गया, तो मुझे वो dispatch करना है, normally, जो हम करते आ रहे थे, यह वाला, अब, this is the power of your middleware, मतलब कुछ काम को करने से पहले, बीच में एक और मेरा एक important काम है, वो कर दो, समझे रहे हो, middleware सापके हर जगे express node में भी हमने पढ़े, यहां पे भी same होई काम है, ठीक है, यह dispatch करने से पहले मुझे data चाहिए, प्लीज वो पहले data ले लिजे, फिर यह जो task होगा, पेलोड को पास कर दो, खत्तम, मेरा काम हो गया, so yeah, मेरा यह काम होगे, अब मैंने, sorry, delete task नहीं, we need to go with fetch underscore task, ठीक है, अब यह जो पाट है, यह तो मैंने create की नहीं है, so let's create our reducer function for the same thing, all right, fetch task को मैंने अलरी यहां पे बना के रखा है, ठीक है, so इसको मैं copy कर रहा हूँ, delete task के, sorry, not over here, over here, यहां पे मैं आता हूँ, we have a case, ठीक है, we have a case, and that is this one, अब यहां पे से मुझे चीज़े return करना है, मुझे dot dot dot, state की जितने भी data सबको as it is, अब उसमें जो task है, क्योंकि at the end मुझे इसको add to task में ही करना है, ठीक है, so dot dot dot, मेरे previous जितने भी मेरे task होंगे, उसक आप as it is रखिएगा, and उसके उपर अभी जो यह मेरा action, dot payload वाला जो data है, आप add कर दीजे, simple मेरा काम हो गया, fetch task में यही तो है, कि आप data को fetch कीजिए, ठीक है, उसका जो भी data होगा, इसको यहां पे store कर दिया, task नाम के variable पे, and payload में मैंने वो पास कर दी, यहां पे कुस्तो भ find Q, तो यह क्या चीज है, F-E-T-C-H, F-E-T-C-H, अच्छा, task है, fetch task मेरा काम हो गया, so this is job middle way, ठीक है, यह है आपका air redux thunk, यहां पे मैंने उसका simple sa case ready किया, reducer function के अंदर, and यहां पे मैं उसको call, all right, yeah, now, this is it, finally, जब भी को इस button पे click करेगा, I need to dispatch, you know, वो particular function को आप मुझे call करना है, and that is nothing but which one, this one, यह वाला, fetch task, that's why export करके रखा है मैंने, इस तरीके से, and मैं कोई extra argument past नहीं कर रहा हू, fetch task, एक बार देख ले तो fetch task, yeah, fetch task from store, this is it, मेरा काम हो गया, so I hope आपको पता चल गया middle way का क्या काम है, so 3 to 1 and कुस्तो हो गया, and एक problem तो ह है, वो तो मैं मानता हूं, but यहां पर क्या problem आ रहा है, so, ठीक है, objects are not valid as a react child, object with keys, ठीक है, एक चीज़ मैं आपको बाताना चाहूंगा, इस data ना हमें मिल चुका है, ठीक है, the thing is, यह जो आपको data मिल रहा है, over here, इस जगे पर, यह जो task आपको मिल रहा है, ठीक है, यह जो task आपको मिलता है, यह एक, ऐसा समझ लोगी, इसके अंदर पूरा object है, by the way, ठीक है, इसको मैं refresh कर रहा हूं, पूरा clean कर देता हूं, fetch पर click करता हूं, यह देखो, आपको क्या मिलता है, यह यह date आपको मिल रहा है, इस तरीकी से, यह दिख रहा है, एक, so, just look at this, guys, यह date आपक तो यह जो title है, मुझे सिर्फ यह चाहिए, पहले का title, दुसरे का title, तिसरे का title, मैं यह समझ रहा हूं, कि यह मेरे task है, ठीक है, so, यह मेरा task यहाँ पे, अब यह जो task है, यह एक array है, and मुझे सिर्फ title चाहिए, as a payload की value में, तो मैं क्या करूंगा, it's simple, right, मतलब थोड़ा सा दिमाख लगाओ, अब क्या करोगे, array में अगर सिर्फ title चाहिए, तो map method लगाओ, और क्या करेंगे, ठीक है, so, let's go भी यहाँ पे, current task, ठीक है, जो भी होगा, so, just क्या करना, आपका यह जो भी current task होगा, dot title, simple होगा, not yet, title, simple, बस खत्म, right, so, at least, यह मेरा काम होगे, अब अग तीन टाइटल थे, तीनों की तीनों, एक ही के अंदर ही आ गया, like, मुझे क्या चाहिए था, third, fourth and then fifth, मतलब इस्तिर के से तीन टाइटल मुझे, एक, मतलब तीसरा, चौता, पांच्वा इस्तिर के से चाहिए था, हुआ यह, कि data कही न कहीं, तो मैं आपको दिखा सकता जो पूराने data है, वो है, जो पूराने data है, so है, बट जो नया टाइटल में को तीन चाहिए थे, वो मैंने एक साथ इस्तिर के से डाल दिया, है ना, तो मुझे जहां वो तीनों, एक साथ, I mean तीनों को मुझे individual to-do task की तरह दिखाना था, मैंने वो तीनों task को एक ही में कर सकते हैं, कैसे उसको मैं individually differentiate अलग-अलग कर सकता हूं, ठीक है, and let's do one thing, over here we have a redux, ठीक है, तो fetch task पर अगर मैं यह देखो गाइस, देखा, कितना easy हो गया ना, data तो मुझे बराबर आ रहे है, like 0, 1 and then 2, लेकिन इनको मुझे individually भी दिखाना है, देखो data तो मुझे बराबर आ यह देखो ना, task fetch, अब इन तीनों को मुझे individual पहला एक task, फिर दूसरा एक task, फिर तीसरा एक चाहिए, ना कि तीनों को मुझे एक ही में दिखाना है, ठीक है, तो इसके करने के तो बहुत तरीक है, but एक simple तरीका है, dot dot dot, we need to spread those three into individual, ठीक है, तो अगर मैं यहाँ पर चलता ह और की start and then end के बीच में भी अगर आपको कुछ extra work करना हो, तब आप middleware का काम ले सकते हो, नाम ही है middleware, बीच का कुछ काम अगर रहे गया होगा, क्योंकि अब भी तक तो हम normally में यहाँ पर जो भी लिख रहा था, वो मैं add कर रहा था, right, but अब API का data मुझे चाहिए, तो वो API क आपको help करता है कौन, Redux Thung, यहाँ पर मैंने आपको यादे हमारे Redux Tutorial में मैंने बाता था, अभी कभी भी अगर server से data fetch करना हो, भूल जाओ दुनिया, just go with Redux Query, I'm sorry, not Redux, it's a React Query, that is your 10stack Query, तो 10stack Query भी उसी के लिए ही है, but I still prefer to go with 10stack Query, but हाँ अगर Redux के ecosystem में हो, तो फ पसंद होगा, and fund आपको पता चल गया होगा, fund आपको कुछ नहीं है, fund बस यह कि normal action creator आप create करते हो, तो आप एक object को return कर रहे हो, जहाँ पर function आप बताते हो, type क्या है, and क्या आपको basically कौन सा extra information बेजना है, यहाँ पर क्या था, बस मुझे एक API से extra data चाहिए था, तो मैंने Redux Th middleware की मदद से, पहले API का data get की task में store कर दिया, फिर जाके मैंने same वही चीज यह वाला part, वही मैंने इहाँ पर return कर दिया, बस यह ही difference है, and finally, I hope, जो Redux Thung आपका mind में था, यह क्या है, वो आप clear हो गया होगा, believe me guys, आगे और भी बहुत कुछ आने वाला, बहुत मजा आएगा, यह पुरा, एक पहली बात तो जो मैंने react 19 tutorials बने इससे better कहीं मिलेगा, react query भी मैंने complete कर दिया है, Redux, अब almost complete होने वाला, बचा हमारा Redux Toolkit, ठीक है, and guys, अगर वीडियो पसंद आ रहे है, मैनत पसंद आ तो like कीजिएगा, दोस्तों के साथ भर-भर के share, and our next target is, यहाँ 7 lakh subscriber, अ मिलता हूं कल की वीडियो में, till then guys, thank you so much, take care.